कैसरगंसे निवर्तमान सांसद ब्रजभूशन सिंग के बाद अब उनके बेटे करण भूशन सिंग पर भी आचार सहिंता उलंगन का के जर्ज हो गया है करण भूशन सिंग बीजेपी के प्रत्याशी हैं जिला प्रशासन ने उनके खिलाब तरब गंश्थाने में फाई आर्दज कराई है आरोप है कि बिना अनुमती वाहनों का काफिला निकालने के साथ ही उनके समर्थक आदर्श आचार सहिंता और निशेधाग्या कानून की सरयाम धज्जियां उड़ा रहे हैं तरब गंश्थाना छेदर के बेल सर बाजार में शनिवार को करन भूशन के समर्थकों ने आतिश बाजी की जिसकी वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद उसे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर वाइरल बे किया गया जाँच के बाद डीम के आदेश पर मुकदमाब दर्श कर लिया गया है जिला निर्वाचन अधिकारी नेहा शर्मा ने आदर्श आचार सहिंता उलंगन और बिना अनुमती काफिला निकालने के मामले को गंभीरता से लिया आतिश बाजी करने के साथ दर्जनों बाहनों का काफिला भी निकाला गया था बिना अनुमती जगे जगे स्वागत कारकरम का आयोजन किया गया रविवार शाम करीब 7 बजे तरब गंज विधान सभा FST प्रभारी डॉक्टर सुमित कुमार की ओर से FIR दर्ज कराए गई आचार सहिंता और निशेधाग्या कानून लागू होने के बावजूद बेलसर चोरा है पर उनके काफिले में मल्टी शॉट क्रैकर फोड़े गए थे इतना ही नहीं बिना अनुमती दर्जनों बाहनों के काफिले निकाल कर शक्ती प्रदर्शन करने की भी कोशिश की गई साथी सोशल मीडिया अकाउंट से वीडियो पे शियर किया गई तरबगन सरकिल के सीओ सोरब कुमार ने बताये की करन भूशन सिंग के खिलाफ बगया रनुमती काफिला निकालने स्वागत के दरान सिलसिलिवार पटाखा दगाने के चलते आदर्श आचार सहिता उललंगन की धराओ में रेपोर्ट दर्ज कराई गई आपको बता दी के पिछले दुनों प्रशासन ने ब्रजबूशन के खिलाफ भी खरगू पूर्थाने में आचार सहिता उललंगन का मामला दर्ज कराया था गौर्तला भही की कैसरगन सांसद वब भारती कुष्टी महासंग यानि की डब्रजबूशन सरड सिंग विगत कई दिनों से सुर्खियों में बने हैं ब्रजबूशन सरड सिंग के अंदाज में ही भाजबा प्रत्याशी वो उनके बेटे करण भूशन सिंग और समर्थक प्रशासन के लिए लगतार चुनोती बन रहें पिछले दिनों प्रशासन ने कैसरगन सांसत ब्रजबूशन सिंग के खिलाफ खरगू पुर्थाने में आचार सहिता उनलंगन का मामला दर्ज कराया था लगतार भाजपा प्रत्याशी करिन भूशन सिंग और उनके समर्थक आचार सहिता और निशे धग्या कानून की धज्जी आउडाते रहें NBT Online की रिपोर्ट